हेलो फ्रेंड्स, मैं स्वागत करती हूँ आप सबका अपने चैनल पे। देखिए, जब हम बाज़ार से छन्नी लाते हैं तो बिल्कुल चमकदार और नई होती है, लेकिन कुछ दिनों में उसका हाल जो है बिल्कुल ऐसा हो जाता है, वो काली पड़ जाती है और उसके सारे छेद बंद हो जाते हैं। जब हम चाय छानते हैं ना तो बंद छेद की वजह से सारी चाय हमारी कप में जाने की बजाय वो बाहर निकलनी स्टार्ट हो जाती है। तो हम क्या सोचते हैं, चलो उसको फेंक के हम दूसरा ले आते हैं, लेकिन फेंकने से पहले आप ये वीडियो पूरा देखिए कैसे मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से इस बंद हुए Chai Ki Chhanni के छेदों को और काले पड़ चुकी छन्नी को बिल्कुल नया और चमकदार कर दूंगी। कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स, हमें ना कोई लिक्विड तैयार करना है ना बेकिंग सोडा लेना है। आप गैस को ऑन करिए और इस तरीके से अपनी Chai Ki Chhanni को घुमाते हुए चारों तरफ इसको आग पे इस तरीके से जला लीजिए। फ्रेंड्स, जो उसमें हमारे चाय की पत्ती के बहुत ही बारीक कण होते हैं ना, वो फंस जाते हैं। हम इसको साफ़ करते हैं, मांजते हैं, लेकिन वो नहीं निकलते हैं, क्योंकि वे हमारी चाय की पत्ती का होल भी बहुत ही बारीक होता है और वो चाय की पत्ती के कण भी बहुत ही बारीक होते हैं, तो इस तरीके से वो इसमें फंस जाते हैं और हमारी छन्नी जो है धीरे धीरे ये गंदी और काली हो जाती है। तो आप इस तरह से इसको जला लीजिए। जब ये जलने लग जाएगा तो इसमें से देखिए धुआं निकलने लग जाता है, तो हमें पता चल जाता है कि पूरे कण जो है अच्छे से जल चुके हैं। और आप गैस को जब इस तरीके से जलने लगे तो आप गैस को ऑफ़ कर दीजिए। गैस को ऑफ़ करने के बाद जितनी देर तक ये जल रहा है आप इसको इसी तरीके से जलने दीजिए, इसको बुझाइए मत। जो बचे कुचे कण इसमें बचे होंगे वो जल जाएंगे और आग अपने आप बुझ जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, आग बुझने के बाद आप इसको नल के पानी के नीचे ठंडा कर लीजिए, क्योंकि आप जब इसको मांजेंगे छुएंगे तो आप जल जाएंगे। तो आप इसको ठंडा कर लीजिए। ठंडा करने के बाद देखिए मैं लिक्विड का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप जिस भी साबुन से बर्तन साफ़ करती हैं वही ले लीजिए, आपके पास जो भी है। मेरे पास लिक्विड था तो मैंने लिक्विड ले लिया। अब आप एक लोहे का जूना ले लीजिए। लोहे के जूने को इस तरीके से एक बार बाहर की तरफ से आप इसको मांज लीजिए। देखिए बिल्कुल जो फंसे हुए जले हुए कण थे वो बिल्कुल निकलना स्टार्ट हो गए। हमको बिल्कुल कुछ भी मेहनत नहीं करनी है, ना ज़्यादा इसमें ताकत लगाने की ज़रूरत है। आप हल्के हाथों से इसको मांजिए और ये जो है कण इसमें जल के फंसे हुए हैं बस वो निकलना स्टार्ट हो जाएंगे। एक बार अंदर की तरफ से मांज लीजिए, एक बार बाहर की तरफ से, क्योंकि फ्रेंड्स हम जब दोनों तरफ से मांजेंगे ना तब जो है इसके होल में जो कुछ भी हल्का फुल्का फंसा होगा वो सब निकल जाएगा। अब आप ऊपर की तरफ इस तरीके से इसको मांज लीजिए और ये बिल्कुल देखिए आराम से निकल रहा है। हमें बिल, मैंने बिल्कुल भी मेहनत नहीं करी है। देखिए आपके सामने ही मैंने इसको बिल्कुल अच्छे से साफ़ करके मैं दिखा रही हूँ। कुछ भी नहीं किया मैंने इसको, ना मेहनत करी ना कुछ, सिर्फ आग पे जलाया और इस तरीके से लोहे के जूने से मैं इसको मांज रही हूँ। बिना किसी मेहनत के हमारी पुरानी गंदी छन्नी बिल्कुल चमकदार हो जाएगी। फ्रेंड्स इस तरीके से आप छोटा ब्रश ले लीजिए। ये जो ऊपर वाला है ना, इसमें हमारा लोहे का जूना अच्छे से नहीं काम करता है, तो हम क्या करेंगे, इस तरीके से छोटे ब्रश को लेके अंदर और बाहर, ये जो हमारा स्टील वाला पोर्शन है इस पे हम घुमा घुमा के अंदर और बाहर ब्रश की मदद से अच्छे से इसको मांज लेंगे। अब आप नल ऑन कर लीजिए। नल ऑन करने के बाद आप इसको पानी से धो लीजिए। देखिए पुरानी छन्नी कैसी हमारी मिनटों में जो है बिल्कुल नई और चमकदार हो गई।
हमने कुछ भी मेहनत नहीं करी। देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल नई और चमकदार छन्नी हो गई। जैसे हम मार्केट से लाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हमारी नई चमकदार छन्नी हो गई है। आप भी इस फार्मूले को यूज़ कीजिए और मुझे उम्मीद है आपको मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। और पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स, और आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए ये ट्रिक किस किस को पता थी, और अगर आपको अब पता चली है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुझे उम्मीद है आपको मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा।